बाबू हम लोग का कुछ नहीं मिलता है, कुछ बेवास्ता नहीं रोट के साइड में हैं हम लोग, गरीब आदमी हम हूँ लोग का कुछ किरपा करिए लाइक, शेयर, कमेंट करें इस वीडियो पे और सब्सक्राइब किजिए डेमोक्राटिक चर्खा को नमस्कार मैं आमिर और आप देख रहे हैं डेमोक्राटिक चर्खा, अभी हम लोग पटना के एक पौश इलाके में खड़े हैं, पौश इलाका मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये इलाका पटना का दरोगा रापत है, आर ब्लॉक से थोड़ा सा ही आगे है, यहाँ पर मेरे पीछे झुगी जोपडि में लोग रहे हैं, लेकिन इसके साथी कुछ दूर आगे जाकर कुछ ऐसे लोग रहते हैं, जिन्हें यहीं के लोग चुनते हैं, यानि यहाँ के विधायक, ये विधायकों का कौटर भी यहाँ से पीछे है, इसके बावजूद यहाँ पर जो बस कि ठंड में यहां पर जो लोग रह रहे हैं उनके पास कोई सुविधा है मौजूद है या नहीं थोड़ी दूर आगे यहां से हर पॉलिटिकल पार्टी हर राजनायतिक दल के बड़े-बड़े बंगले हैं बड़े-बड़े कार्याले हैं लेकिन इसके बावजूद भी वो कभी यह पूछते नहीं है यह देखते नहीं है कि जो लोग यहां पर रह रहे हैं वो किस हालात में हैं और कैसे अपना जीवन गुजारने के लिए मजबूर हैं अभी अभी जो पूरा कोरोना काल भी था आप अभी बता रहे थे तो क्या आप लोगों को कभी भी किसी तरह क पूरा जाड़े का वक्त है तो आप लोग यहां पर एप नहीं रहा हैं आप लोग यहां पर रात में कैसे सोते हैं अविधायक से जाकर इस बारे में मिलकर बात नहीं करते हैं मिलकर क्या बात करें उसमें बहुत आद्मी है आते हम लोगा देने के लिए बिच में आकर दोसरे आदमी ले जाते तो बोलता कि आपको नाम से मिल गया नहीं आहलोगोंने, बोलता है कि जब हम लोगों का सामान कैसे किसी और को पर पटना में सरकार ने कई रैन बसेरा बनाया है जहां पर वो लोग कह रहे हैं कि चौकी गद्दा कंबल हम लोग सब दे रहे हैं यहां पर लोग आए यहां पर आके लोग सोहें आप लोग वहां कभी नहीं जाते हैं है है इ Halo K करने दियर करता है बोलता है कि देने की लिदे यह जाया कहा है उन्यादकर इसमें रोट के ला नहीं देते हैं मतलब बाटने के जगाए आप लोग को कोई पज़ा पर हैं सर जालते हैं गुमने बाल बच्चा के लिए खाना खिलाने के लिए मांग कराते हैं अहलागादी आता है चुचुन मुचुन आता है पमाते हैं चावोड डाल रहा है टांग कर सब ले जाता है यह सच्चाई है पतणा के रैन बसेरा की जहाँ पर कई मीडिया संस्थान ये दावा करते है कि पटना में जो सरकार ने रैन बसेरा बनाया है वो एक तरह से थ्री स्टार होटल के तरह है जहां पर हर तरह की सुविधाय मजदूरों को मिलती है रिक्षा चालकों को मिलती है लेकिन यहां पर जो लोग बता रहे हैं और सुफ यहां की बात नहीं है जगहों पर हम लोगों ने बातचीत की तो वहां पर लोगों ने कहा कि उस रैन बसेरे के अंदर कई लोगों को घुसने ही नहीं दिया जाता है और यहां पर भी बताया जा रहा है कि उस रैन बसेरे में अंदर नहीं जाने दिया जाता है और साथ ही एक आजाता है आप अपने घर जाईए आपको कंबल मिलेगा यहां पर आप लोगों को कभी सरकार के तरफ से कोई मकान या रहने के लिए कोई सुविधा मिली है तो आप लोग यहां पर विधायकों का इलाका यहां पर कई MLA विधायक रहते हैं तो क्या वो लोग आप लोगों से कभी मिलने नहीं आते हैं कभी बात करें मिलने नहीं आता है हम लोग से ऐसे खुले में आप लोग जाड़े में कैसे यहां पर रहते हैं तो यहां पर सारे विधायक लोग रहते तो कभी सरकार के तरफ से या किसी भी राजनायतिक दल से कोई नहीं आता है देखने के लिए अधार लाए उसला ये रा संकाड लाए कहां कहां का है जाका आप लोग कर अधार घर अन्वलया से हां पट्टना में कमाने कहां आया है बचवा गरीब अदमी अप यहां पर क्या काम करते थे आप मोद का देखाते हैं अच्छा और यहां पर अभी जो जाड़ा पूरा पड़ रहा है तो आप लोग यहां पर कैसे रात में यहां पर रहते हैं बच्छा लोग हटा पुराना लाइक शेयर कमेंट करें इस वीडियो पर सब्सक्राइब किजिए डेमोक्राइटिक चर्खा को